डियर फ्रेंड्स, इस वक्त हमारा टॉपिक है conditional type 1। इसमें जो सेंटेंस का पैटर्न होता है वो ये होता है, अगर तुम ऐसा करोगे तो ऐसा होगा। उर्दू में हम दोनों क्लॉजेस के अंदर फ्यूचर इस्तेमाल करते हैं। ये ज़ीरो कंडीशनल से किस तरह से डिफरेंट है? ज़ीरो कंडीशनल में हम ये कहते हैं अगर बर्फ को हरारत दें तो वो पिघल जाती है। ज़ीरो कंडीशनल फैक्ट को प्रेजेंट करता है कि हमेशा ऐसा ही रिजल्ट आए, आता है और आएगा। जबकि conditional type 1 ये कहता है कि ये कंडीशन फुलफिल करोगे तो ये रिजल्ट आएगा। अब यहां पे आके कंफ्यूजन ज़ीरो कंडीशनल से होती है, तो उस कंफ्यूजन को दूर कर लें। इसका रिजल्ट conditional type 1 का रिजल्ट प्रोबेबल रिजल्ट होता है, यानी इम्कान बहुत ज्यादा होता है कि ये रिजल्ट आएगा, लेकिन प्रोबेबिलिटी ये भी है कि शायद ना आए। जैसे एग्जाम्पल सेंटेंस देखें, if you work hard you will succeed. अब हार्ड वर्क के बावजूद हमने देखा है कि बाज लोग कामयाब नहीं हो पाते, तो ये इसका डिफरेंस है ज़ीरो कंडीशनल से। एक तो ये बात हो गई। अब हम इसको देखते हैं कि इसका structure किस तरह से है। इसमें ये if clause है जिसे हम कंडीशन वाली क्लॉज कहते हैं, और उसके बाद रिजल्ट वाली क्लॉज है। इफ यू वर्क हार्ड ये कंडीशन वाली क्लॉज है, यू विल सक्सीड ये रिजल्ट क्लॉज है। इसके अंदर कंडीशन वाली क्लॉज को हम कौन से टेंस में लिखते हैं? यू वर्क हार्ड, इसको सिंपल प्रेजेंट में लिखा जाता है। उर्दू में हम यही कहेंगे अगर तुम मेहनत करोगे। तो इंग्लिश में लिखते हुए हम इफ क्लॉज को सिंपल प्रेजेंट में लिखेंगे, लेकिन रिजल्ट क्लॉज ये अमूमन फ्यूचर में लिखी जाती है। एक एक्सेप्शन है, उस वजह से मैंने अमूमन कहा है, वो exception later on will discuss that. अब ये structure समझ आने, टेंसेस समझ लेने के बाद, जो कल हमने जीरो कंडीशनल में देखा था कि हम इफ क्लॉज को बाद में भी लिख सकते हैं। You will succeed if you work hard, तो आप नाउन और प्रोनाउन को एडजस्ट करके और पंक्चुएशन को एडजस्ट करके रिजल्ट क्लॉज पहले भी लिख सकते हैं। पंक्चुएशन की एडजस्टमेंट क्या है कि अगर इफ क्लॉज आपने पहले लिखी है तो उसके बाद कॉमा आएगा।
रिजल्ट क्लॉज से पहले। और अगर आपने रिजल्ट क्लॉज पहले लिखी है तो उसके बाद कॉमा नहीं आएगा इफ क्लॉज से पहले। टाइप ऑफ सेंटेंस के लिहाज से हम ये देखें तो ये कॉम्प्लेक्स सेंटेंस है। उसकी वजह क्या है कि रिजल्ट क्लॉज ये मेन क्लॉज है और इफ क्लॉज, जैसे हमने कल भी बात की थी कि ये एडवर्बियल क्लॉज ऑफ कंडीशन होती है और एडवर्बियल क्लॉजेस ये सबॉर्डिनेट क्लॉजेस होती हैं। सो इफ क्लॉज क्योंकि सबॉर्डिनेट क्लॉज है और मेन क्लॉज जो है वो रिजल्ट क्लॉज है, तो इंडिपेंडेंट प्लस डिपेंडेंट क्लॉज ये मिलके कौन सा सेंटेंस बनाते हैं? ये कॉम्प्लेक्स सेंटेंस बनाते हैं। अब हम आते हैं कि ये टाइम क्या रेफर करता है। तो ये टाइम रेफर करता है प्रेजेंट का या फ्यूचर का। टाइम के सूरत हाल में यूं ये हमारी स्टेटमेंट को एक्सप्रेस करता है। ये स्टेटमेंट इस्तेमाल कब की जाती है? अमूमन कॉशन देने के लिए इस्तेमाल की जाती है। और अब ये बात होती है कि ये रियल सिचुएशन होती है या इमेजिनरी, conditional type 1 में। तो इसमें कंडीशन वाली क्लॉज भी पॉसिबल होती है और रिजल्ट वाली क्लॉज भी पॉसिबल होती है, यानी ये रियल वर्ल्ड की रियल सिचुएशंस को एक्सप्रेस करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। इसमें कोई चीज इमेजिनरी नहीं। अब हम टॉपिक के एक हिस्से पे वापस आते हैं कि हमने ये कहा था कि रिजल्ट क्लॉज अमूमन फ्यूचर में होगी, तो बाज़ औक़ात क्या हो सकती है? बाज़ औक़ात हम यहाँ पर मॉडल वर्ब्स भी यूज कर सकते हैं conditional type 1 के अंदर। For example, if the pandemic spreads rapidly the government may impose, may impose modal verb use कर लिया। तो रिजल्ट क्लॉज में हम सिंपल फ्यूचर की बजाय हस्बे जरूरत या हस्बे जायका जिसे कह लीजिए, हम मॉडल वर्ब्स भी यूज कर सकते हैं। Government may impose a complete lockdown. एक और एग्जांपल देखिए, if his wounds heal he can commence his activities. Can, तो conditional type 1 में रिजल्ट क्लॉज में अमूमन सिंपल फ्यूचर इस्तेमाल होता है, लेकिन हस्बे जरूरत आप मॉडल वर्ब भी जरूर इस्ते-, जरूर नहीं, सॉरी, मॉडल वर्ब भी इस्तेमाल कर सकते हैं। See you in the next video.